हाओ एधे अगले एपिसोड में जिसका नाम है NBB News आज इम लिए इस न्यूज के वाया में आपको बताने वाले हैं यह एक फॉल्लॉअप न्यूज क्यों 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 कि इस न्यूज के कि थोड़ा सा ब्रीव में पहले चलते हैं फिर में आपको आज की नियुज बताऊंगा दोहजा बादर से 2016 के बीच में साइरस मिस्तिरी टाटा ग्रूप के चेर्मन थे और 2016 में इनके बोर्ड ने इनके गेंश में वोट करके इनको कंपनिये से निकाल दिया था यह बोलके कि कंपनी के फेबर में नहीं हो रहे हैं या फिक उनके डिसिजन से कंपनी को फाइदा नहीं हो रहा है तब साइरस मिस्तिरी ने एंसी एलेटी में एक कंप्लेंट फाइल की थी और यह बोला था कि मुझे इस कंपनी से जो निकाला गया है वह अधिगारिक नहीं है या फिर ल क्योंटिव चेर्मेन के पोजिशन मिल ली चाहिए और साइरस मिस्तिरी साही थे तो साइरस मिस्ति ने लसी टी की जीत के बाद कोई क्लेम नहीं किया बड़ टाटा गुरूप ने फिर से इसके एगेंस्ट में जाकर सुप्रिम कोट में केस फाइल की जिसमें एंसे लीटी क जो कम्प्लेंस इसको चैलन्ज किया और यह बोला कि नहीं की कर जो डिसिजिजन हैं हम उसको में चैलन्ज करते हैं इस बीच में एक और सायास मिस्ति को मानते हैं मगर में आपको बताना चाहता हूं जो आज नहीं हो रही है कि सुप्रिम कोट ने कहा है कि जो कहानी चलती आ रही है और अब सुप्रिम कोट के दिखते हैं कि कि ताटा गुरूप क्या कदम देता है और करेंट चेयर में ने ताटा गुरूप के एंचन से करन क्या उनको हटाया जाएगा या फिर साइस में इस्तिरी कोई पोजीशन नहीं लेंगे देखते हैं अगले न्यूज में एक्सपिक ब्रांट के जूड़े रहे हैं थैंक्यू